नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में दुकानें रात आठ बजे तक खुलेंगी, बस परिचालन शुरू। झारखंड में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के दौरान कई रियायतें दी गई है। राज्य में अब दुकानें जहां रात आठ बजे तक खुलेंगी, वहीं इंटर डिस्ट्रिक्ट बसों के परिचालन की भी अनुमति मिल गई है। इसके अलावा सिनेमा हॉल, मल्टीप्लेक्स, बार और रेस्टोरेंट को पचास फीसदी क्षमता के साथ खोलने की अनुमति दी गई है। यह आदेश एक जुलाई 2021 से प्रभावी होगा। बुधवार को आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के मद्देनजर कई रियायतें की घोषणा की गई। राज्य में दुकानें अब शाम चार की जगह रात आठ बजे तक खुली रहेंगी। वहीं इंटर डिस्ट्रिक्ट बसों के परिचालन की भी अनुमति दे दी गई है। झारखंड में मिले छूट इस प्रकार हैं। राज्य के सभी दुकानें रात आठ बजे तक खुली रहेंगी। सभी सरकारी एवं निजी कार्यालय पचास फीसदी मानव संसाधन के साथ खुलेंगे। शनिवार की शाम आठ बजे से सोमवार के सुबह छः बजे तक सभी दुकानें बंद रहेंगी। इस दौरान स्वास्थ्य सेवा से संबंधित दुकान और दूध के स्टोर खुले रहेंगे। इंटर डिस्ट्रिक्ट बस परिचालन शुरू होगी। बसों में कुल सीटों में पचास फीसदी यात्रियों को बैठाने की अनुमति मिली है। प्राइवेट वाहन से राज्य के अंदर एक जिले से दूसरे जिले जाने के लिए ई पास की वैधता खत्म कर दी गई है। अब इंटर डिस्ट्रिक्ट आवागमन के लिए ई पास की जरूरत नहीं। दूसरे राज्य से झारखंड आने के लिए या झारखंड से दूसरे राज्य जाने के लिए ई पास जरूरी होगा। दूसरे राज्य से झारखंड आने वालों को सात दिन का होम क्वारंटीन नहीं होगा। इंटर स्टेट बस परिचालन पर पूर्व की भांति रोक जारी रहेगी। सिनेमा हॉल, बार, मल्टीप्लेक्स, रेस्तरां पचास फीसदी क्षमता के साथ खुला रहेंगे। स्टेडियम, जिम और पार्क खुलेंगे। स्कूल, कॉलेज समेत सभी तरह के शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। पचास व्यक्ति से अधिक के जमा होने पर रोक रहेगी। बैंकेट हॉल और सामुदायिक भवन खुलेंगे, लेकिन इसमें पचास से ज़्यादा लोगों के शामिल होने पर रोक रहेगी। पुराने स्मार्टफोन पुलिस को करे दान, गरीब बच्चे भी कर सकेंगे ऑनलाइन पढ़ाई। कोरोना वायरस के संक्रमण के चलते झारखंड में स्कूल कॉलेज बंद हैं, सिर्फ ऑनलाइन क्लास ही चल रहे हैं। बता दें, राज्य में सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले करीब 40 लाख गरीब बच्चे ऐसे हैं जिनके पास मोबाइल, लैपटॉप जैसे डिजिटल डिवाइस व सुविधा नहीं होने के चलते उनकी पढ़ाई पिछले डेढ़ साल से बाधित है। ऐसे गरीब बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई हो सके, इसके लिए झारखंड पुलिस ने सामुदायिक पुलिसिंग के तहत एक नई पहल शुरू की है। डीजीपी नीरज सिन्हा ने इसके लिए सभी जिलों के एसएसपी, एसपी को सुझाव दिया है कि वे आम लोगों को जागरूक करें और उन्हें प्रेरित करें कि वे अपने पुराने स्मार्टफोन पुलिस को दान करें ताकि उसे गरीब बच्चों तक पहुंचाया जा सके।
स्मार्टफोन को लेकर डीजीपी ने सभी जिलों के एसएसपी, एसपी को दिए निर्देश। थाना व जिला स्तर पर उपकरण बैंक खोले जाएं, जहां आम लोग अपने पुराने स्मार्टफोन व लैपटॉप जमा कर सके। जमा किए गए प्रत्येक उपकरण के संबंध में थाने में सनहा अंकित किया जाए और उसकी सत्यापित प्रति उपकरण जमा करने वाले व्यक्ति को प्रमाण स्वरूप दी जाए। इससे उन्हें संतुष्टि होगी कि उपकरण के दुरुपयोग किए जाने की स्थिति में जमाकर्ता जिम्मेवार नहीं होंगे। सनहा में जमाकर्ता का नाम और पता, स्मार्टफोन का आईएमआई नंबर, लैपटॉप का यूनिक पहचान नंबर, जमा किए जाने की तिथि व समय अवश्य अंकित किए जाएं। थाना व जिला स्तर पर भी इसके रिकॉर्ड बने ताकि भविष्य में कोई परेशानी आने पर उसका हल निकल सके और बेवजह कोई परेशान न हो। कोरोना वैक्सीन बनाने वाले वैज्ञानिकों को दे भारत रत्न, बन्ना गुप्ता। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कोरोना वायरस की वैक्सीन बनाने वाले वैज्ञानिकों को भारत रत्न देने की मांग की है। इस संबंध में उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। स्वास्थ्य मंत्री ने पत्र में लिखा है कि देश कोरोना के संकट से गुजर रहा है। ऐसे में देश के प्रतिभावान वैज्ञानिकों ने अल्प समय में स्वदेशी वैक्सीन बनाकर देशवासियों के प्राण बचाने का उत्कृष्ट कार्य किया है। इसके लिए उन्हें आगामी स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर भारत रत्न से सुशोभित करने की मांग करता हूं। राज्यपाल ने तीसरी लहर से बचाव की तैयारियों की जानकारी ली। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने कोरोना की संभावित तीसरी लहर से बचाव तथा इससे निपटने को लेकर स्वास्थ्य विभाग की तैयारियों की जानकारी ली है। उन्होंने बुधवार को स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह, राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के निदेशक रविशंकर शुक्ला व अन्य अधिकारियों से यह जानकारी ली। ये पदाधिकारी राजभवन में राज्यपाल से मुलाकात करने पहुंचे थे। इस मौके पर अपर मुख्य सचिव ने राज्यपाल को राज्य में कोरोना संक्रमण पर नियंत्रण हेतु किए जा रहे व्यापक प्रयासों की जानकारी दी। निजी स्कूलों में फीस बढ़ोतरी को लेकर सरकार ले सकती है बड़ा फैसला। झारखंड स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग निजी स्कूलों की फीस बढ़ोतरी पर नियंत्रण तथा कोरोना वायरस महामारी कारण ट्यूशन शुल्क छोड़कर अन्य शुल्क नहीं लेने के मामले में विधि परामर्श ले रहा है। हालांकि विभाग ने मई माह में ही विधि विभाग से इस संबंध में परामर्श मांगा था, लेकिन अभी तक परामर्श नहीं मिला है। विभाग ने निजी स्कूलों में फीस बढ़ोतरी आदि को लेकर झारखंड सहित कुछ अन्य राज्यों के उच्च न्यायालयों के आदेशों तथा सर्वोच्च न्यायालय के आदेश को लेकर विधि विभाग से परामर्श मांगा है। विभाग के सचिव राजेश शर्मा के अनुसार विभाग निजी स्कूलों में फीस वृद्धि के नियंत्रण को लेकर प्रस्ताव तैयार कर विधि विभाग से परामर्श मांगा है। ब्लैक फंगस के कुल 150 मरीज। झारखंड में बुधवार को ब्लैक फंगस के दो और मरीज पाए गए हैं। राज्य में अब ब्लैक फंगस के कुल मरीजों की संख्या 150 हो गई है। इनमें छियासी मरीजों में ब्लैक फंगस के लक्षण पाए गए हैं, जबकि चौंसठ संदिग्ध हैं।
झारखंड में पचासी नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार एक सौ तेरह है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या नौ सौ चौदह है। वहीं भारत में अड़तालीस हज़ार चार सौ पंद्रह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच लाख सत्रह हज़ार छः सौ बयालीस है। झारखंड में एक्टिव केस रांची दो सौ इक्यावन, पूर्वी सिंहभूम एक सौ तीन, हजारीबाग इक्यावन, बोकारो अड़तालीस, धनबाद तीस, रामगढ़ छः, पश्चिमी सिंहभूम सोलह, कोडरमा दस, पलामू बारह, देवघर पैंतीस, गुमला बत्तीस, गिरिडीह बाईस, लातेहार छब्बीस, खूंटी सात, सरायकेला खरसावां छब्बीस, सिमडेगा छियासी, गढ़वा चौबीस, लोहरदगा तेईस, चतरा छब्बीस, गोड्डा आठ, जामताड़ा सत्ताईस, साहेबगंज सोलह, दुमका उनतीस, पाकुड़ से जीरो मरीज एक्टिव हैं। मच्छरों से होने वाली बीमारियों से बचाव में जुटी सरकार। राज्य सरकार कोरोना के साथ साथ मच्छरों से होने वाली बीमारियों से बचाव में जुट गई है। चूँकि ये बीमारियां मानसून और पोस्ट मानसून की अवधि में होती है, इसके लिए इस अवधि में इसके बचाव को लेकर कई कार्यक्रम चलाए जाएंगे। स्वास्थ्य विभाग ने जापानी एनसेफेलाइटिस से बचाव के लिए सर्विलांस के निर्देश सभी उपायुक्तों को दिए हैं। इसे लेकर उन्होंने विस्तृत दिशा निर्देश उपायुक्तों को भेजा है। इसके तहत उन्होंने मल्टीपर्पस वर्कर्स तथा सहिया के माध्यम से इसके लक्षण वाले लोगों की पहचान कर उनका उपचार करने तथा इस बीमारी की रोकथाम को लेकर आवश्यक कदम उठाने को कहा है। 2024 तक हर घर नल से जल योजना के लिए झारखंड को मिलेंगे चौबीस सौ उनासी करोड़। हर घर में नल से शुद्ध पेयजल की आपूर्ति की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की परिकल्पना को मूर्त रूप देने के लिए केंद्र सरकार ने झारखंड को मिलने वाली राशि में चार गुना की वृद्धि की है। बता दें, जल जीवन मिशन के तहत वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए अनुदान राशि को बढ़ाकर चौबीस सौ उनासी करोड़ रुपए कर दिया गया है। पिछले वर्ष केंद्रीय अनुदान की यह राशि पाँच सौ बहत्तर करोड़ रुपए थी। विधायक अंबा प्रसाद के खिलाफ केस दर्ज। हजारीबाग के बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद के खिलाफ कटकमदाग थाने में केस दर्ज हुआ है। बता दें, अवैध बालू से लदे ट्रैक्टर को थाने से भगाने का उन पर आरोप है। अंबा प्रसाद की शिकायत पर भी एक मामला दर्ज हुआ है, जिसमें पुलिस के खिलाफ उनके ड्राइवर के साथ मारपीट और अभद्र व्यवहार करने की शिकायत की गई है। जेपीएससी ने शुरू किया सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी। झारखंड में कोरोना का संक्रमण धीरे धीरे कम हो रहा है। ऐसे में झारखंड लोक सेवा आयोग ने सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी एक बार फिर से शुरू की है। जानकारी के अनुसार कुल पाँच लाख आवेदन में से स्क्रूटनी में सही पाए गए तीन लाख उनासी हजार अभ्यर्थियों की परीक्षा में बैठने के लिए केंद्र का निर्धारित करने की कार्रवाई शुरू की गई है। जेपीएससी ने सभी चौबीस जिलों में परीक्षा केंद्र बनाने का निर्णय लिया है।
मानसून में एंटी नक्सल ऑपरेशन तेज। पश्चिमी सिंहभूम जिले के सरांडा जंगल में इन दिनों एक बार फिर से सुरक्षा बलों की ओर से नक्सलियों के खिलाफ अभियान तेज कर दिया गया है। बता दें, सरांडा के जंगल में नक्सलियों पर नकेल कसने के लिए पुलिस की गतिविधि और सर्च ऑपरेशन में अचानक से इजाफा हुआ है। इसी क्रम में बुधवार को यहाँ हेलीकॉप्टर लैंडिंग का अभ्यास किया गया। पुलिस सूत्रों के मुताबिक बारिश के मौसम में आपातकालीन स्थिति में हेलीकॉप्टर का किस तरह बेहतर इस्तेमाल हो सकता है, इसको लेकर यह अभ्यास जरूरी माना जा रहा है। जमशेदपुर के बाजार में पाँच सौ रुपये के नकली नोट। भारतीय व्यापारी मंडल जमशेदपुर ने दुकानदारों को सचेत किया है कि इन दिनों ग्राहक नकली नोट लेकर पहुंच रहे हैं, जिसमें 500 और 2000 रुपये के नोट पर मुख्य रूप से शामिल हैं। इसलिए रुपए लेते समय सभी दुकानदार सावधानी बरते। कहा गया है कि नोटों पर बारीकी से नज़र रखनी है। छोटी छोटी माइनर त्रुटियां नकली नोटों में दिखी जा रही है। झारखंड में सिद्धू कान्हू समेत अन्य शहीदों को किया नमन। 30 जून झारखंड का हुल दिवस झारखंड के अमर शहीद सिद्धू कान्हू, चांद भैरव और फूलो झानो सहित अन्य वीरों को याद करने का दिन है। बता दें, सीएम Hemant Soren समेत अन्य लोगों ने वीर शहीदों को नमन करते हुए उनके सपनों का समृद्ध और सशक्त झारखंड बनाने का जोर दिया। इस मौके पर सीएम Hemant Soren ने कहा कि झारखंड वीरों और शहीदों की धरती है। झारखंड के खूंटी जिले में घर में घुसकर नाबालिग से किया दुष्कर्म। झारखंड के खूंटी जिले के खूंटी में एक युवक ने घर में घुसकर नाबालिग से दुष्कर्म किया, फिर उसके मांग में सिंदूर भर दिया। इतना ही नहीं, सेल्फी लेकर इंटरनेट मीडिया में भी वायरल कर दिया। बता दें, घटना 17 जून की है। जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपित को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। नाबालिग पीड़िता के बयान पर मामला दर्ज किया गया है। पारा शिक्षक गोमिया प्रखंड के सभी पाँच सौ तिरपन पारा शिक्षकों का डाटा वेब पोर्टल में अपलोड करने की मांग को लेकर गोमिया विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो गोमिया बीआरसी कार्यालय के समक्ष धरना पर बैठ गए। बता दें, आश्वासन के बाद भी शिक्षा विभाग ने पारा शिक्षकों का डाटा वेब पोर्टल पर अपलोड करने की कार्रवाई शुरू नहीं की। विवश होकर होल दिवस के दिन विधायक डॉक्टर महतो धरना पर बैठ गए। धन्यवाद।